केंद्र सरकार ने दिल्ली के निजमुदिन अलाके में तबलीगी जमात में शामिल ऐसे 960 विदेशियों को प्रतिबंधित कर दिया है आपको पता दे जो परेटक विज़ा पर भारत आये थे सरकार ने उनका भारतिय विज़ा को भी रद कर दिया है ऐसे भी गुर्य मंत्राले ने दिल्ली पुलिस और बाकी राजियों के पुलिस महानी देशकों को निर्देश दिया है की घोशना के पाफजूदिय विदेशी और बाकी लोग तबली की जमात के आयूजन में शामिल हुए थे और फिर देश के अलग-अलग हिस्सों में गए जिसे कोरोना वारस का प्रसार होने की खबर है तो ग्रेह मंत्राले ने दिल्ली पुलिस और बाकी राजियों के पुलिस महानी देशकों को निर्देश दिया है कि विदेशी अधिनियम और आबदा प्रबंधन अधिनियम तमाम जो विदेशी यहां पर आए हैं नियमों का उन्होंने उलंगन किया उस पर कानूनी कारवाई करे देश के अलग-अलग हिस्सों में गए जिससे कोरोना वारस का जो प्रकोप है वो लगतार बढ़ा प्रेटक वीजा पर भारत आये थे ऐसे में उनके वीजा को भी रद करने की निर्देश दिये गए हैं ग्रेह मंतुराले ने दिल्ली पुलिस और बाकी राजियों के पुलिस महानी देशकों को बड़ा निर्देश दिया है विदेशी अधिनियम और आपदा प्रबंधन अधिनियम का उलंगन करने के आरोप में इन पर कारवाई करने की बात कही गई है लॉक्डाउन की घोष्णा के बावजूद कई विदेशी जो हैं इस नियमों का पालन करते नहीं दीखे ऐसे में तमाम राजियों के महानी पुलिस महानी देशकों को ये निर्देश दिया गया है ग्रेह मंतुराले की तरफ से कि उन पर कानूनी कारवाई की जाए भार्तिय विजा को रद किया जाए इस पर जादा जानकारी के लिए समबादाता रिशिकेश हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं उनसे बात करते हैं रिशिकेश एक बड़ा निने ग्रेह मंतुराले ने लिया है लगातार गोशना की गई थी हमारे साथ जुड़े वे आभिशेक उसके बावजूद उन नियमों का उन गोशनाओं को नजर अंदाज करके वो कई जमात में शामिल हुए और उसके बाद वापस अलग अलग रा राज्यों के मुक्सचीबों को चिठी लिग दी गई थी और 960 लोगों को वीजा रद करने की बात कही गई है उसमें दो तरह के नियमों का हवाला दिया गया मिता पहला कहा गया कि 2005 में जो आपदा परबंदन का जो नियम है उसके तहत उनके वीजा को रद कर उनके थे वो तमाम टूरिस्ट वीजा पर इंडिया मौजूद थे और धार्मिंग संगट्टों के प्रचार प्रसार के लिए काम कर रहे थे सबसे ज्यादा तमलीगी जमात के लोगों की बजह से यह जो थर्ड संक्रमन स्टेज में कहा जा रहा है कि यह संक्रमन का तीसरा कर दिया गया है पैक कर दिया गया है लेकिन अभी भी उनके जो लोग हैं वो बहुत बाहर हैं जिस तरह से गाजियाबाद में बात करें या फिर नोड़ा में बात करें या फिर दिली के कुछ अस्पतालों में शिकातिया आ रही थी कि जो उनके तबलीगियों के लोग हैं वो नर्सों के साथ खराब भी हैब कर रहे हैं वो अलग-अलग जगों पे गंदे असलील तरीके से हर्कत कर रहे हैं तो इस से खासा परेशान है हां के जो लोकल जिनकी जांच की जारी है और जो जांच में इंवाल्व हैं जो स्वास्त कर्मी है लिहाजा उनको कहा गया है कि पनुसासित रहें, संजमित रहें, क्योंकि ये सिर्फ आपका मसला नहीं है, बलकि ये पूरे देश का मसला है, और देखे, आज तीसरा संबोधन प्रधान मंतरी ने किया एक वीडियो संदेश के जरिये, और उन्हों उनकी पूरी कोशिश थी कि सिर्फ और सिर्फ होसले के भ प्रधान मंतरी ने कहा कि चौदा के बाद वो इसको खत्म करने पर विचार करेंगे, और प्रेमा खांडू जो मुख्य मंतरी नोंने बकादा इसे ट्वीट भी कर दिया, और फिर उसे डिलीट किया गया, लेकिन अब भी जो सरकार का सरकुलर है, उसके मुताबिक कहा जा र हो, इन सबों की आवाजाही पर रोक रहेगा, कॉलेज हो, अस्पताल हो, इस तरीके की चीज़े आ रही है, हो मिनिस्ट्री अभी भी राज्यों के संपर्क में है, खुद जो एना ये है, जो जाच करती है, आतंकवादी गतिविदियों को, वो एना ये इसके पूरे तबली ये कहा गया, कि देखे परदान मंतरी को इस वक्त में बताना चाहिए देश को कि वेंटिलेटर आप कितने कर रहे हैं, जिला अस्पताल में, जैसे महराशक मुक्यमंतरी उधर ठाकरे ने कहा, कि वो पूरे जिले में एके कोरोना अस्पताल खोलना चाहते हैं, और मोबाइल एम्बुलेंस वो चलाना चाहा रहे हैं, जिसमें कोरोना कीठो और वो जगा जगा जाये, लोगों का सैंप्लिंग ले, और फिर उसकी जाच कर और इसमें केंदर सरकार से मदद करे, प्रदान मंतरी ने उनके इस फॉर्मूले को सराहा है, तो अर्ने जग हो पर खुद जार प्रदान मंतरी के इस संदेश पर की पांच अप्रेल को रात के नौ बजे आप नौ मिनट दें हमें एक होसले के लिए, एक संकल्प के लिए, लेकिन इस पर प्रक्ष्टिक्रिया भी आ रही है, कॉंग्रेसी से अपने तरीके सालोचनाओं मिले रही है, कॉंग्रेस कर रहे कि इस अपातकाल जैसी सिती में भी आप इसे इवेंट मैनेजमेंट के तौर पर देख रहे हैं, तो ये एक पक्ष है, दूसरा पक्ष है, लेकिन एक और पक्ष है कि प्रदान मंतरी का ये संबोधन और रात के 9 बजे 9 मिनिट का जो उन्होंने संकल्प लेने को कहा है, आप आने वाले वक्त में अपने होसलों के जरी से और लड़ सके, यो कि मिता ये सिर्फ लॉकडाउन का मसला नहीं है, ये बहुत सारा चीजे है, ज्यानिक तोर पर ये काफी प्रभावित कर रहा है, लेकिन सरकार की कोशिश है, तबलीगी हो, या फिर स्वास्त की इन ही दो मंत्रालियों पर है, इसलिए वहां के बहुत सारे करम करमचारियों के अपनी कारों नहीं कता है, लो कर रहे हैं काफी 24-24 गंटे वो ड्यूटी कर रहे हैं, इस तरीके की बाते हैं, लेकिन कुल मिलाकर संतोष जनक की सिती है, तबलीगी हो, बिल्कुल ये का करनी होगी इस कोरोना से लड़ने के लिए हम सबी को तमाम जानकारे के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, रशीक केश